हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं practice set number 9, जो कि bihar daroga mains के लिए platform vol 2 बुक से चलाया जा रहा है। 1 से 8 तक के सेट ऑलरेडी अपलोडेड है, आप नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिए। बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि सर pdf नहीं मिल रहा है, तो pdf का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाके कोई भी टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां साथ ही साथ आपको वीडियो के pdf के साथ साथ स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करा दिया जा रहा है। और बहुत सारे लोगों का एक और कमेंट था कि सर स्पीड तेज कीजिए, स्पीड कम कीजिए, तो देखिए दोनों चीज़ पॉसिबल नहीं है। तो जिन्हें लग रहा है कि स्पीड तेज है वो थोड़ा सा स्पीड कम करके देख ले, यूट्यूब में ऑप्शंस हैं अवेलेबल। और जिन्हें लग रहा है कि स्पीड धीरे है वो स्पीड को थोड़ा सा तेज करके देख लें, ठीक है। चलिए तो आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चंस की तरफ बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो पहला क्वेश्चन ये कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता संबंधित है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कांस्य युग से संबंधित है। देखिए हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युग, कांस्य युगीन सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता के लोगों ने ही कांसे का प्रयोग करना शुरू किया था। हड़प्पा सभ्यता से एक और चीज याद रखिएगा कि हड़प्पा सभ्यता का जो काल था वो 2350 बीसी से लेके 1750 बीसी तक था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे एशिया के ज्योतिपुंज, लाइट ऑफ एशिया के तौर पे जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Gautam Buddha को बोला जाता है। ठीक है, गौतम बुद्ध से याद रखिएगा कि गौतम बुद्ध कौन थे? बौद्ध धर्म के संस्थापक थे और इनके बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। ठीक है, और ये फिर क्या हुआ, जब 35 वर्ष की आयु में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। और कहां ज्ञान की प्राप्ति हुई थी यह भी याद रखिएगा, निरंजना नदी के तट पर, जिसको फल्गु नदी भी कहा जाता है, निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और उसी के बाद ये सिद्धार्थ जो हो गए वो बुद्ध में बदल गए और ये बुद्ध कहलाने लगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number third. Question number third कह रहा है किस वंश के शासकों ने छतर प्रणाली का प्रयोग किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा ये वो किया गया था शक वंश के शासकों के द्वारा, जिसको शको बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। छतर प्रणाली है क्या? देखिए छतर प्रणाली एक ऐसा प्रणाली था जिसके तहत शक राजवंश के शासकों ने अपने राज्य को छोटी-छोटी इकाइयों में विभक्त कर दिया था। क्लियर है? एक चीज और याद रखिएगा शक शासकों से कि जो शक शासकों थे वो मुक्तिदाता की उपाधि धारण करते थे। किस चीज की? मुक्तिदाता की उपाधि धारण करते थे। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number four. Question number four कह रहा है उलूग खान की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? तो उलूग खान की उपाधि से सम्मानित किया गया था बलबन को। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, बलबन को। और ये याद रखिएगा कि ये जो उपाधि है वो किसके द्वारा दिया गया था, तो एक बलबन का दामाद था नसरुद्दीन महमूद शाह, तो उसी के द्वारा बलबन को उलूग खान की उपाधि दिया गया था। बलबन से याद रखिएगा ये बारह सौ छियासठ ईस्वी में दिल्ली सल्तनत मतलब दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। बलबन से एक और चीज याद रखिएगा कि बलबन के दरबार में ही कौन रहते थे? अमीर खुसरो और अमीर हसन। ठीक है, ये बहुत बार पूछा गया कि अमीर खुसरो किसके दरबार में रहते थे, तो यही बलबन के दरबार में रहते थे। बलबन से एक और चीज याद रखिएगा कि बलबन जो था वो अपने दरबार को ईरानी परंपरा अनुसार के अनुसार से सजाया था और एक ईरानी त्योहार नौरोज भी मनाना प्रारंभ किया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number five. Question number five कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य का पतन किस वर्ष हुआ था तथा इसके अवशेष कहाँ मिले हैं? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो तो हो जाएगा पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी हम्पी में। लेकिन अगर आपको बोल पता हो तो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी की बात है कि पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में एक विजयनगर साम्राज्य का राजा था कृष्णदेव राय, और इसी के मृत्यु के समय ही क्या हो गया था, विजयनगर साम्राज्य का पतन होना स्टार्ट हो गया था। लेकिन पूरी तरह से पतन हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। ठीक है, और ये कर्नाटक के बेल्लारी जिले में ये जो हम्पी स्थित है यही विजयनगर साम्राज्य की प्रथम राजधानी भी थी और यहीं से उसका विजयनगर साम्राज्य के पतन का अवशेष भी मिलता है। ठीक है, अगर हम विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की बात कर लेते हैं तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में और किसके द्वारा, हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों के द्वारा किया गया था। क्लियर है? और ये जो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में इसका अंत कैसे हुआ था, अंत हुआ था, कभी-कभी यह भी पूछ लिया जाता है कि किस युद्ध के बाद, तो याद रखिएगा तालीकोटा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। ठीक है, और इसी के साथ विजयनगर साम्राज्य की पतन हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number six. Question number six कह रहा है कि अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के निर्माण के लिए भूमि प्रदान करने वाला मुगल बादशाह सम्राट कौन था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अकबर, ऑप्शन नंबर बी। देखिए अकबर की अगर हम बात करते हैं तो अकबर जो था वो सिखे के तीसरे गुरु, ठीक है, तीसरे गुरु से मिलने गया था जिनका नाम था गुरु अमरदास। ठीक है, और जो गुरु अमरदास की पुत्री थी उसका भी नाम याद रखिएगा बीबी भानी, उसको ये पाँच सौ बीघा जमीन दान में दे दिया था अकबर। और फिर जो बीबी भानी का पति हुए, ठीक है, बीबी भानी का पति हुए तो कौन, गुरु रामदास, जो सिखों के चौथे गुरु हुए। और इन्होंने ही क्या किया, इसी भूमि पर अमृतसर नामक जलाशय खुदवाया था और अमृतसर की, अमृतसर शहर की स्थापना किया था। और फिर इनके बाद पांचवें गुरु आए गुरु अर्जुन देव, और जिन्होंने अमृतसर जलाशय के मध्य में हरमिंदर साहब का निर्माण करवाया और हरमिंदर साहब को ही स्वर्ण मंदिर कहा जाता है। तो जनरली जो थे पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में इसका क्या हुआ था, कार्य शुरू हो गया था। अब बन के तैयार हुआ था ये सोलह सौ एक ईस्वी में। अब मेनली जो ये किसके देखरेख में हुआ, चौथे और पांचवें सिख गुरु के देखरेख में अमृतसर में स्वर्ण मंदिर का निर्माण हुआ था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक किताब मुगल शाही परिवार की एक महिला ने लिखी है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हुमायूं नामा। हुमायूं नामा किसके द्वारा लिखा गया है? हुमायूं नामा पुस्तक की रचना हुमायूं की जो बहन थी जिनका नाम क्या था, गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम के द्वारा किया गया था। ठीक है, हुमायूं की अगर बात कर लेते हैं तो आप लोग हुमायूं से भली भांति परिचित होंगे। हुमायूं जो था वो बाबर का पुत्र था और अकबर का पिता था। ठीक है, और फिर 1556 ईस्वी में दीन पनाह भवन में एक लाइब्रेरी था, उसी लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुमायूं की मृत्यु हो गई थी। अगर हम और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो अकबरनामा की अगर बात करते हैं तो इसकी रचनाकार थे अबुल फजल, और बाबरनामा तो आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि बाबरनामा जो था वो बाबर की जीवनी था और खुद बाबर के द्वारा रचित था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कि तथाकथित काल कोठरी मतलब ब्लैक होल दुर्घटना कहाँ हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कलकत्ता में हुआ था। देखिए हुआ क्या था कि सिराजुद्दौला का आप लोग नाम सुने होंगे। सिराजुद्दौला जो था वो 1756 ईस्वी की बात है कि सिराजुद्दौला जो था वो 20 जून 1756 को एक छोटे से कमरे में अंग्रेज 146 अंग्रेज को बंद कर दिया था। ठीक है, और ऐसा माना जाता है कि उसमें से 123 अंग्रेज की दम घुटने से मौत हो गई थी, और इसी घटना को क्या बोला गया है, काल कोठरी या ब्लैक होल दुर्घटना बोला गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहलाता है? तो भारतीय जागृति का जनक कहलाते हैं राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय से याद रखिएगा तीन चीज। पहला चीज क्या? पहला चीज याद रखिएगा 1815 में उन्होंने आत्मीय सभा की खोज की थी, मतलब स्थापना किया था, आत्मीय सभा का स्थापना किया था। फिर उसके बाद याद रखिएगा कि 1825 में, 1825 में उन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी। और एक और याद रखिएगा 1828 में उन्होंने किसका स्थापना किया था? ब्रह्म समाज का स्थापना किया था। और यही ब्रह्म समाज के जरिए ही राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का विरोध किया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि बंगाल विभाजन 1905 के कारण कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया गया था? तो बंगाल विभाजन के कारण कौन सा आंदोलन प्रारंभ हुआ था? स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए अगर हम बंगाल विभाजन की बात करते हैं तो 20 जुलाई 1905 को शिमला से लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन की सार्वजनिक घोषणा कर दिया था। लेकिन यह प्रभावी कब हुआ था? प्रभावी हुआ था 16 अक्टूबर 1905 से। तो दोनों डेट याद रखिएगा, घोषणा कब हुआ था और प्रभावी कब हुआ था। 20 जुलाई 1905 को घोषणा हुआ था, 16 अक्टूबर 1905 से प्रभावी हो गया था। देखिए जब लॉर्ड कर्जन जो घोषणा किया था उसने ये कहा था कि हम बंगाल का विभाजन इसलिए कर रहे हैं कि प्रशासन को सुचारू रूप से हम संचालित कर सकते हैं। लेकिन असल रीजन ये था कि वास्तविक में बंगाल में राष्ट्रवाद की भावना इतना ज्यादा बढ़ गया था कि उसको कमजोर करने के लिए बंगाल का विभाजन किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 11। Question number 11 कह रहा है आईसीएस परीक्षा एक साथ इंग्लैंड और भारत में कब लेनी आरंभ की गई? तो ये 1922 में आरंभ किया गया था, तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही आंसर होगा। और 1922 में जो ब्रिटिश सेवा सेवा, सेवा आयोग था उसकी परीक्षा भारत में सर्वप्रथम कहाँ आयोजित की गई थी? इलाहाबाद में आयोजित किया गया था। ठीक है, और एक चीज और याद रखिएगा कि ये जो लोक सेवा परीक्षाएं थी इसको इंग्लैंड और भारत में एक साथ कराने की सिफारिश किसने किया था? इसमें एक साथ कराने की जो सिफारिश किया गया था वो किया गया था मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड सुधार के द्वारा। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है कि सैंडलर कमीशन किससे जुड़ा हुआ है? तो सैंडलर कमीशन शिक्षा से जुड़ा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए, और ये कब हुआ था, एक आप लोग को नाम याद होगा लॉर्ड चैम्सफोर्ड। तो लॉर्ड चैम्सफोर्ड के काल में ही मतलब 1917 में सैंडलर आयोग का गठन किया गया था। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है पशुपत धर्म में शिव पशु के स्वामी कहलाते हैं। पशु का तात्पर्य निम्नलिखित में से किसमें था? तो पशु का तात्पर्य जीव से था, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। पशुपत संप्रदाय की बात करते हैं तो पशुपत समुदाय जो था वो एक शैव धर्म का एक मत था। ठीक है, किसका? शैव धर्म का एक मत था। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि निम्नलिखित चीनी यात्री भारत आए थे, ठीक है, और इनका कालानुक्रम आपको बताना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इतिसंग की, तो ये कब आया था? इसकी अगर हम बात करते हैं तो ये 675 ईस्वी में भारत आया था। और इससे एक चीज याद रखिएगा कि ये 10 वर्ष तक नालंदा विश्वविद्यालय में फिर रहा था। ठीक है, सेकंड ऑप्शन है फाह्यान। फाह्यान की अगर हम बात करते हैं तो ये 399 में भारत आया था। ठीक है, और किसके शासनकाल में? चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसको विक्रमादित्य बोला गया है, विक्रमादित्य के शासनकाल में ये भारत आया था। अगर हम संगयून की बात करते हैं तो ये एक चीनी यात्री था जो 518 में भारत आया था। फिर अगर हेनसोंग की बात करते हैं तो हेनसोंग जो था वो किसके 629 ईस्वी में हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। तो अब इसको तो आप खुद से अरेंज कर लीजिएगा, अरेंज करने के बाद आपका ऑप्शन जो होगा वो डी आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि जल का क्वथनांक, जल का क्वथनांक क्या होता है? वायुमंडलीय दाब पर निर्भर करता है, मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर निर्भर करता है। अगर सामान्य वायु दाब जब रहेगा तब जल का क्वथनांक क्या होगा? 100 डिग्री सेल्सियस होगा। लेकिन जैसे जैसे वायु दाब बढ़ेगा जल के क्वथनांक बढ़ेगा, मतलब वायु दाब के, वायु दाब जो होता है वो जल के क्वथनांक के समानुपाती होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वायुमंडलीय दाब पर निर्भर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि एक्स किरणें वास्तव में, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। ठीक है, एक्स किरणें की अगर हम बात करें तो एक्स किरणें की खोज किसने की है? रेंटजेन नामक वैज्ञानिक ने किया था। ठीक है, रोंटजेन नामक वैज्ञानिक ने किया था। अब बात आती है कि एक्स किरणें होती क्या है।
तो देखिए, जब कोई तीव्र गति से चलने वाले कैथोड किरणें किसी अधिक परमाणु भार तथा उच्च द्रव्यांक वाले धातु से टकराती है तो उनके संघात से एक नए प्रकार की किरण निकलती है और उसी किरण को हम क्या कहते हैं, एक्स किरण कहते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि यदि एक सरल लोलक का एक सेकंड में दोलन एल तथा टी उसकी प्रभावी लंबाई है एवं जी इक्वल टू गुरुत्वीय जनित त्वरण, तो समय समयावधि मतलब टी। देखिए यहाँ एक सिंपल पेंडुलम दिया हुआ है और आपको टाइम पीरियड का फार्मूला आपसे पूछ रहा है, तो टाइम पीरियड का जो फार्मूला होता है वो हो जाता है T equal to two pi under root L upon में जी। देखिए आप लोग पढ़े होंगे कि एक सरल लोलक मतलब एक जो सिंपल पेंडुलम होता है उसका जो टाइम पीरियड होता है वो मेनली दो चीजों पर डिपेंड करता है। एक किस पे, लेंथ ऑफ पेंडुलम पे, मतलब पेंडुलम की लंबाई पे, लोलक की लंबाई पर, और दूसरा डिपेंड करता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि ट्रांसफार्मर क्या करता है। ठीक है, तो ट्रांसफार्मर यहाँ किस पे कार्य करता होगा, तो ट्रांसफार्मर जो होगा वो एसी पर कार्य करता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ट्रांसफार्मर का काम ही क्या होता है, ट्रांसफार्मर समझ लीजिए कि एक ऐसा विद्युत युक्ति है जो एसी सप्लाई की शक्ति और आवृत्ति को बिना बदले उसे कम या ज्यादा कर सकता है। ठीक है, ट्रांसफार्मर से एक चीज याद रखिएगा कि ट्रांसफार्मर के आविष्कारक कौन थे, माइकल फैराडे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि चंद्रशेखर सीमा किस पर लागू होती है, तो चंद्रशेखर सीमा सितारों पर लागू होती है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और चंद्रशेखर सीमा की खोज किसने की थी, एक भारतीय खगोल भौतिक शास्त्री थे जिनका नाम था सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। ठीक है, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, इन्होंने ही 1930 में चंद्रशेखर सीमा की खोज की थी और यही जो चंद्रशेखर सीमा की खोज किए थे इसीलिए इस सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को उन्नीस सौ तिरासी में जाके नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। ठीक है, अब बात आती है कि चंद्रशेखर सीमा है क्या, तो सूर्य के द्रव्यमान के 1.44 गुना की अधिकतम सीमा को ही हम लोग क्या बोलते हैं, चंद्रशेखर सीमा बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि प्रकाश का अनुप्रस्थ मतलब ट्रांसवर्स तरंग है साबित करती हुई एकमात्र घटना कौन सी है, तो पोलराइजेशन जो होगा वो ये साबित करता है कि प्रकाश जो है वो एक ट्रांसवर्स है, मतलब अनुप्रस्थ तरंग है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है, तो हीमोग्लोबिन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें Fe प्लस यानी आयरन होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए हीमोग्लोबिन जो है वो दो शब्द से बना है, एक पहला है हीम और दूसरा है ग्लोबिन। हीम का मतलब क्या होता है, हीम क्या है, एक रंजक है मतलब डाई है, और नॉमिक ग्लोबिन क्या होता है, लौह युक्त प्रोटीन जो होता है वो ग्लोबिन होता है। ठीक है, क्लियर है? एक चीज और याद रखिएगा कि जो हमारा नॉर्मल ह्यूमन होता है, मतलब जो सामान्य व्यक्ति हैं, उनके रक्त में हेमोग्लोबिन की जो औसत मात्रा होती है वो होती है 15 ग्राम पर 100 एम एल। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि किसी निश्चित क्षेत्र जैसे तालाब आदि में पौधे व जंतुओं के बीच पारंपरिक संबंध को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है बायोम। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि चींटी के कितने पैर होते हैं? तो चींटी के 6 पैर होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भारतीय हाथी के बच्चे का वजन कितना होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 100 केजी से लेके 150 किलोग्राम तक। हाथी से एक चीज याद रखिएगा कि हाथी जो है वो पृथ्वी पर स्थल का सबसे विशाल प्राणी है, और जो हाथी की जो फीमेल होती है, मतलब जिसको हथनी बोला जाता है, उसका जो गर्भ गर्भावस्था होता है वो 22 महीने का होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फाइब्रिनोजेन। ठीक है, फाइब्रिनोजेन प्रोटीन जो होता है, और फाइब्रिनोजेन प्रोटीन का निर्माण यकृत में विटामिन ए के सहायता से होता है। ठीक है, और आप लोग तो ये जानते ही होंगे कि विटामिन के जो है वो रक्त के थक्का बनने में सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, एटीपी है तो एटीपी क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उच्च ऊर्जा सहित फॉस्फेट बंध का एक अणु है। एटीपी के अगर फुल फॉर्म की अगर हम बात करते हैं तो एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, एटीपी को क्या बोला जाता है? एटीपी को बोला जाता है ऊर्जा का सिक्का। एक चीज और याद रखिएगा कि जब ग्लूकोज के एक अणु को पूर्ण रूप से ऑक्सीकरण कराया जाता है तब 38 एटीपी, 38 एटीपी के बराबर ऊर्जा का निर्माण होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि दिल का दौरा किस कारण से होता है? तो दिल का दौरा जो होता है वो हृदय में रक्त की आपूर्ति की कमी से होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और एक चीज और याद रखिएगा कि हार्ट अटैक मतलब जो दिल का दौरा होता है, इसका मुख्य कारण क्या होता है कि हृदय की जो धमनियां होती हैं उनमें कोलेस्ट्रॉल का जमा होना जो होता है वही इसका मुख्य कारण होता है। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा कि जब भी किसी को दिल का दौरा पड़ता है या हार्ट अटैक जिसको बोलते हैं वो आता है तो सीने के बाएं हिस्से में अचानक से दर्द उठेगा। ठीक है, सीने के बाएं हिस्से में, हमेशा बाएं हिस्से में दर्द उठेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 28। 28 कह रहा है कि निम्नलिखित प्राणियों में से किसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा झींगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही हो जाएगा। परिसंचरण से याद रखिएगा कि रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की थी? विलियम हार्वे ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि चूने के जल यानी लाइम वाटर में क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी ऑप्शन नंबर बी।
कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, सी ए ओ एच का होल टू, ठीक है, क्लियर है। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को और क्या बोला जाता है, लाइम वाटर भी बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि पेट्रोल से लगी आग को बुझाने के लिए प्रायः जल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, क्योंकि, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जल और पेट्रोल आपस में अमिश्रणीय है। पेट्रोल जल की सतह पर तरत, परत बना लेता है। पेट्रोल जो होता है वो क्या होता है, जल से हल्का होता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं पेट्रोल जो होगा वो क्या करेगा, जल की सतह पर परत बना लेगा और इसलिए क्या होगा, उसका यूज हम लोग नहीं करते। पेट्रोल से एक चीज याद रखिएगा, पेट्रोल की शुद्धता को नापने के लिए हम लोग किसकी चीज से दर्शाते हैं, ऑक्टेन नंबर से, मतलब ऑक्टेन संख्या से पेट्रोल की शुद्धता को दर्शाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है कि बीज बोते समय समानता काम में लाए जाने वाले उर्वरक में क्या होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पोटास। क्यों पोटास का हम लोग यूज करते हैं, क्योंकि जो पोटास होता है वो पौधे की वृद्धि एवं विकास के लिए सबसे आवश्यक तत्व है, इसीलिए जब हम बीज बोते हैं तो पोटास का यूज सबसे ज्यादा करते हैं। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि रासायनिक तौर पर इंटरफेरोन क्या है, तो रासायनिक तौर पर इंटरफेरोन को हम लोग बोलते हैं ग्लाइकोप्रोटीन बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है सोडियम कार्बोनेट के निर्माण के लिए सॉल्वे प्रक्रिया में प्रयोग में लाई जाने वाली कच्ची सामग्री में क्या शामिल होती है, तो देखिए कच्ची सामग्री में शामिल होता है सोडियम क्लोराइड जिसको NaCl बोलते हैं, लाइमस्टोन CaCO3 और अमोनिया जिसको NH3 बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, sodium chloride, limestone और अमोनिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि क्लोरीन है, तो क्लोरीन क्या है, इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संदूषित जल में क्लोराइड की थोड़ी मात्रा में मिलाना, यही क्लोरिनेशन कहलाता है, ठीक है। और क्लोरीन का सर्वप्रथम उपयोग कब हुआ था, 1850 ईस्वी में क्लोरीन का उपयोग सर्वप्रथम किसने किया था, जॉन स्लो ने किया था। जॉन स्लो ने हैजा से निपटने के लिए किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है, तो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जो है वो 180 डिग्री ग्रीनविच से होकर गुजरती है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा से एक चीज और याद रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा प्रशांत महासागर के मध्य में उत्तर से दक्षिण की ओर खींची गई है, क्या है, काल्पनिक रेखा है, ठीक है। इसका निर्धारण कब किया गया था अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा का, इसका निर्धारण किया गया था अठारह सौ चौरासी ईस्वी में वाशिंगटन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसको हमारे सौर मंडल का एक ग्रह माना जाता था परंतु अब उसे बौना ग्रह कहते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्लूटो। देखिए अब ये क्वेश्चन भी एक बार पूछा गया है कि प्लूटो को कब से बौना ग्रह माना गया, मतलब कब से उसको ग्रह होने की संज्ञा खत्म कर दी गई है। तो याद रखिएगा 24 अगस्त 2006 से। ठीक है, कब से? 24 अगस्त 2006 से। ठीक है, अगर हम बात यहाँ पे एक चीज और करते हैं, पहला बात है कहते हैं कि इसको आखिर ग्रह से क्यों हटा दिया गया। देखिए ग्रह हम लोग कहते किसको है, एक ऐसा आकाशीय पिंड जो अपनी स्वतंत्र कक्षा में सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता है उसको ग्रह कहते हैं। मतलब जिसका अपना एक क्या होना चाहिए, इंडिपेंडेंट ऑर्बिट होना चाहिए, स्वतंत्र कक्षा होना चाहिए। लेकिन ये जो प्लूटो है वो कभी-कभी क्या होता है कि वरुण जो ग्रह है उससे ओवरलैप कर जाता है। जब वो घूमते रहता है तो उसका जो ऑर्बिट है वो वरुण के ग्रह से ओवरलैप कर जाता है, इसीलिए इसके पास अपना कोई स्वतंत्र कक्षा नहीं है और इसी के कारण इसकी ग्रह होने की मान्यता जो है वो समाप्त कर दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है कि सागर में भूकंपीय लहरें किस नाम से जानी जाती है। तो सागर में भूकंपीय लहरें जो है वो सुनामी के नाम से जानी जाती है। ठीक है, देखिए सुनामी जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, एक सु और एक नामी। ठीक है, अगर हम बात सु की करते हैं तो सु का मतलब होता है तट, ठीक है, और नामी का मतलब होता है लहर। क्लियर है, सु का मतलब तट और नामी का मतलब लहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि गल्फ स्ट्रीम क्या है। तो गल्फ स्ट्रीम क्या है, अंध महासागर की गर्म जलधारा है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और गल्फ स्ट्रीम से याद रखिएगा कि यह जो जलधारा है वो मैक्सिको की खाड़ी से उत्पन्न होकर उत्तर पूर्वी दिशा की ओर यूरोप के पश्चिमी तट तक प्रवाहित होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है कि प्रत्येक ज्वार के आने का समय अंतराल क्या है। तो 12 घंटे 26 मिनट है समय अंतराल, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, देखिए आप लोगों को ये चीज तो पता ही होगा कि समुद्र का जो जल है वो एक दिन में दो बार एक निश्चित समय के अंतर पर ऊपर उठता है और नीचे गिरता है, और जो ऊपर उठने की क्रिया है उसको बोला जाता है ज्वार, और जो नीचे उठने की क्रिया है उसको बोला जाता है भाटा। ठीक है, और ये जो ज्वार भाटा होता है ये जनरली किसके कारण होता है, इसकी उत्पत्ति का मुख्य कारण होता है सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण शक्ति तथा पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल। ठीक है, इसी के कारण ज्वार और भाटा होता है। एक चीज और याद रखिएगा कि 24 घंटा बावन मिनट में दो बार ज्वार और दो बार भाटा आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty. Question number forty कह रहा है कि प्रातःकाल काफी मात्रा में ओस बनने के क्या कारण है। तो इसका मतलब है साफ आसमान और शांत हवाएं, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। एक चीज और याद रखिएगा कि बादल वाले जो रात्रि होते हैं उसमें ओस नहीं बनते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? तो जलोढ़ मिट्टी में होती है, एलुवियल सॉइल में होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। जलोढ़ मिट्टी होता क्या है? जब मतलब जो नदियों के द्वारा बहाकर लाए गए मिट्टी होती है उसी को हम लोग जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं, ठीक है। अब भारत में सबसे ज्यादा यही जलोढ़ मिट्टी ही पाया जाता है, अप्रॉक्स बाईस परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि सतपुड़ा तथा विंध्याचल के मध्य में कौन सी नदी बहती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा नर्मदा नदी, यानी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और नर्मदा नदी निकलती कहाँ से है? अमरकंटक के पठार से निकलती है और कहाँ जाके गिर जाती है? खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। नर्मदा नदी से एक चीज याद रखिएगा कि नर्मदा नदी को गुजरात की जीवन रेखा मतलब the life line of Gujarat बोला जाता है, ठीक है, लाइफ लाइन ऑफ गुजरात बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। और इसी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को क्या बोलते हैं? कर्क रेखा बोलते हैं, ठीक है। और कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आठ राज्यों से गुजरती है। और आठ राज्य कौन कौन है? वो राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। क्लियर है? चलिए, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा और ये हमारे द्वारा जो ये सीरीज चलाया जा रहा है platform vol 2 का, वो आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। तो पसंद आ रहा है तो आप लोग जरूर वीडियो में कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। साथ ही साथ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। मैं देखता हूं कि आप लोग लाइक नहीं करते हैं। अगर आप लोगों को लग रहा है कि वीडियो से मुझे कुछ सीखने के लिए मिल रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और कमेंट करके आप लोग अपना मार्क्स बताइएगा कि कितना मार्क्स आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि भारतीय जलवायु कहलाती है। तो भारतीय जलवायु क्या है? उष्णकटिबंधीय कहलाती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि पाक स्ट्रेट किसके बीच स्थित है? तो पाक स्ट्रेट जो है वो किसके बीच है? बंगाल की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी के बीच स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अब पाक स्ट्रेट किसको किसको अलग करता है? इंडिया और श्रीलंका को अलग करता है, ठीक है। अच्छा, एक चीज मैं आप लोगों से पूछता हूं, स्ट्रेट क्या होता है? स्ट्रेट मतलब एक ऐसा संकरा जलमार्ग जो दो बड़े जलाशयों को जोड़ता है, उसी को स्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र का वन निम्नलिखित में से किस भाग से नाम से जाना जाता है? तो सुंदरबन के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और सुंदरबन से एक और चीज याद रखिएगा कि जो सुंदरबन है वो विश्व के सबसे बड़ा मैंग्रोव जंगलों में से एक है, ठीक है। और इस सुंदरबन को यूनेस्को के द्वारा उन्नीस सौ सतासी में विश्व धरोहर में भी शामिल किया गया है, ठीक है। सुंदरबन से एक और चीज याद रखिएगा कि सुंदरबन को प्राकृतिक खजानों का रहस्य कहा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत में नहीं बहती है? तो कोसी बहती है, तिस्ता बहती है, रावी बहती है, केलानी नहीं बहती है। केलानी कहाँ बहती है? ये श्रीलंका में बहने वाली नदी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि काला कक्कड़ काला कक्कड़ मुंडा थुराई टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? ये तमिलनाडु में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ तमिलनाडु से एक और चीज याद रखिएगा, Annamalai tiger reserve, Mudumalai national park, ये सब भी कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि भारत का सबसे छोटा अंतर्राष्ट्रीय सीमा कौन सा देश बनाता है? तो ये कौन सा बनाता है? अफगानिस्तान बनाता है। और सबसे ज्यादा अगर आपसे पूछे तो कौन बनाता है? सबसे ज्यादा बनाता है बांग्लादेश, चार हजार नौ छियानवे किलोमीटर का सीमा बनाता है बांग्लादेश। अगर टोटल पूछे कि कितने देश बनाते हैं तो सात देश बनाते हैं। अब वो सात देश है कौन कौन? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मृदा से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इडेफिक जो है वो मृदा से संबंधित है। ये मृदा विज्ञान का क्या है? एक शाखा है, ब्रांच है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किन नामों से किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारत और इंडिया नाम से किया गया है। क्योंकि संविधान का जब आप अनुच्छेद फर्स्ट पढ़िएगा तो अनुच्छेद फर्स्ट में ही लिखा गया है कि भारत अर्थात इंडिया जो है वो राज्यों का संघ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि संविधान के प्रारंभ होने के बाद से किस अधिनियम में नागरिकता प्राप्त करने और समाप्त करने संबंधी प्रावधान है? तो यह है नागरिकता अधिनियम 1955। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अगर हम बात कर लेते हैं नागरिकता की, तो भारतीय संविधान के भाग दो में नागरिकता का वर्णन है कहाँ? अनुच्छेद पाँच से लेके अनुच्छेद ग्यारह तक, ठीक है। और अनुच्छेद ग्यारह एक चीज याद रखिएगा, और अनुच्छेद ग्यारह में ही ये कहा गया है कि किसी भी नागरिकता देने अथवा उसकी नागरिकता समाप्त करने से संबंधित कानून बनाने का अधिकार किसको है? भारत के संसद को प्राप्त है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि मृत्यु अथवा त्याग पत्र के कारण राष्ट्रपति पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित कार्यों को, ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अधिक से अधिक छह मास तक निभाता है। उपराष्ट्रपति कितने दिनों तक राष्ट्रपति के पद पर रह सकता है? छह माह तक रह सकता है, ठीक है।
देखिए, अगर एक बात हम करते हैं तो दो तीन अनुच्छेद याद रखिएगा यहाँ पे। एक तो याद रखिएगा अनुच्छेद बासठ। अनुच्छेद बासठ ही यह कहता है कि राष्ट्रपति का पद अगर रिक्त होता है तो छह माह के भीतर चुनाव हो जाना चाहिए, ठीक है। और एक याद रखिएगा अनुच्छेद पैंसठ। अनुच्छेद पैंसठ कहता है कि अगर राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति जो होगा वो राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि यदि स्पीकर सदन के एक सदस्य को इसलिए बोलने से रोकता है कि अन्य सदन अन्य सदस्य बोल सके तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है इंटरपिलेशन, मतलब ऑप्शन नंबर सी। क्यों रोकता है? क्योंकि स्पीकर को यह अधिकार होता है कि वो लोकसभा की कार्यवाही को सुचारू और व्यवस्थित ढंग से चला सके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि निम्नांकित में से किसने भारत में स्थानीय सरकारों के लिए ओम्बड्समैन की स्थापना की सिफारिश की है? देखिए, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रशासनिक सुधार आयोग, सॉरी प्रशासनिक सुधार आयोग द्वितीय है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम प्रशासनिक सुधार आयोग द्वितीय जो था वो ऑम्बड्समैन की, ऑम्बड्समैन का मतलब क्या होता है? जो अभी आप लोग पढ़े होंगे लोकपाल या लोकायुक्त का नाम सुने होंगे, ठीक है, इसी को ऑम्बड्समैन बोला जाता है, ठीक है। और सबसे पहले लोकपाल या लोकायुक्त की शुरुआत कहाँ की गई थी? 1809 ईस्वी में स्वीडन में किया गया था इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि भारत का मुख्य निर्वाचन आयुक्त अपना पद ग्रहण धारण करता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छह वर्ष के लिए या पैंसठ वर्ष की आयु, इनमें से जो भी पहले हो जाए उस तक, ठीक है। अगर हम निर्वाचन आयोग की बात करते हैं तो चुनाव आयोग जो है वो भाग 15 में है और अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक चुनाव आयोग से संबंधित है, ठीक है। चुनाव आयोग जो है वो त्रिसदस्यीय है, उसमें एक जो होते हैं वो चुनाव आयुक्त होते हैं और दो जो होते हैं वो एक मुख्य चुनाव आयुक्त होगा और दो चुनाव आयुक्त होगा। तो अभी जो चुनाव आयुक्त हैं वो कौन है? अभी चुनाव आयुक्त का नाम याद रखिएगा, जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं उनका नाम है सुनील अरोड़ा, जो कि तेईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। और दो अन्य जो होते हैं वो हैं, एक है सुशील चंद्रा और एक है अशोक लवासा। ये अभी का है करेंट का, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि एक विकास खंड पर पंचायत समिति होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा प्रशासकीय अधिकरण होता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही होगा। और ये जो पंचायत समिति है जो है क्या, ग्राम पंचायत और जिला परिषद के बीच कड़ी का कार्य करता है। तीन समिति आप लोग पढ़े होंगे त्रिस्तरीय पंचायती राज में कि कौन कौन सा, ग्राम पंचायत, जिला परिषद और पंचायत समिति। तो ये जो पंचायत समिति है ये ग्राम पंचायत और जिला परिषद के बीच की कड़ी है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि 6 वर्ष की आयु से 14 वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार, ठीक है, ये कौन सा अधिकार है? तो ये मूल अधिकार है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ये कब, किसमें, भाग 3 के अनुच्छेद 21 के ए के तहत ये कहा गया है कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार प्रावधान है, ठीक है। और इसको कब जोड़ा गया था? छियालीसवां 86 संविधान संशोधन 2002 में संविधान के अनुच्छेद 21 में इसको जोड़ा गया था, 21 के ए में, ठीक है। अगर हम बात मूल मौलिक अधिकार की कर लेते हैं तो मौलिक अधिकार से आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि इसको अमेरिका के संविधान से लिया गया है और मौलिक अधिकार को ही भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का मैग्ना कार्टा कहा गया है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र में यह व्यवस्था रहती है कि यदि जनता के निर्वाचित प्रतिनिधियों या अधिकारियों का व्यवहार संतोषजनक न हो तो जनता उन्हें पद से हटाकर उनकी जगह नए प्रतिनिधि चुन सकती है। इस पद्धति को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रत्याहन कहते हैं। और प्रत्यक्ष लोकतंत्र से एक चीज याद रखिएगा, प्रत्यक्ष लोकतंत्र जो है वो स्विट्जरलैंड में है और स्विट्जरलैंड जो है वो प्रत्यक्ष लोकतंत्र वाला एकमात्र देश है। अगर हम अपने प्यारे भारत की बात करते हैं तो भारत में कौन सा लोकतंत्र है? अप्रत्यक्ष लोकतांत्रिक व्यवस्था है, ठीक है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र का सिंपल सा मतलब होगा, प्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या होता है कि जो कानून निर्माण होता है उसमें जनता की भी भागीदारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो कैबिनेट मिशन के 3 सदस्य थे, पैथिक लॉरेंस, स्टैफोर्ड क्रिप्स और एबी अलेक्जेंडर, और जिसकी अध्यक्षता किसके अंतर्गत में था? जो ये आए थे वो पैथिक लॉरेंस की अध्यक्षता में आया था। तो ये जो विलियम वुड होगा वो नहीं थे, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? तो सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करेगा? संसद करेगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 106 के तहत सांसदों के वेतन भत्ता का उल्लेख है, ठीक है। इसमें समय समय पर परिवर्तन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62, महाधिवक्ता का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो महाधिवक्ता का अनुच्छेद 165 में है, ठीक है। महाधिवक्ता होता कौन है? राज्य का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है। और इसकी नियुक्ति कौन करता है? इसकी नियुक्ति करता है राज्यपाल। और ये जब तक राज्यपाल चाहे, मतलब राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत तक ही अपने पद पर बना रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि शीतोष्ण चक्रवातों को और किन नामों से जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए अतिरिक्त उष्णकटिबंधीय चक्रवात से भी, वेव साइक्लोन और डिप्रेशन से भी, तो उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चक्रवात से एक चीज याद रखिएगा कि चक्रवात के केंद्र में निम्न वायु दाब होगा और चक्रवात के बाहर उच्च वायु दाब होगा। और चक्रवात के केंद्र को क्या कहा जाता है? चक्रवात का चक्षु कहा जाता है।
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, भारतीय मूल के पहले भारतीय मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है जस्टिस हीरालाल जैकुंदास कानिया। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात उच्चतम न्यायालय की यहीं पे कर लेते हैं तो उच्चतम न्यायालय का जो गठन था वो 28 जनवरी 1950 को हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, वर्ष 2020 में कितने लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 7 लोगों को किया गया है। देखिए अब पद्म विभूषण की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, भारत का दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है। ठीक है, पहला तो है भारत रत्न, दूसरा है पद्म विभूषण और तीसरा कौन है, पद्म भूषण, और चौथा कौन है, पद्म श्री। पद्म वाले श्रेणियों में, ठीक है, पद्म पुरस्कार में 3 पुरस्कार दिया जाता है, एक पद्म विभूषण, एक पद्म भूषण और एक पद्मश्री। तो इस बार यानी वर्ष 2020 के लिए पद्म विभूषण मिला है 7 लोगों को, ठीक है, पद्म भूषण मिला है 16 को और पद्मश्री मिला है 118 को। तो ये तीनों याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि भारत में तीसरा बड़ा सिविल पुरस्कार कौन सा है? तो अभी हमने पढ़ा ही कि पहला है भारत रत्न, दूसरा है पद्म विभूषण और तीसरा है पद्म भूषण और चौथा है पद्मश्री। तो यहाँ तीसरा पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पद्म भूषण हमारा सही आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे पद्मश्री पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है? तो इसका पद्मश्री जो पुरस्कार है वो 118 लोगों को मिला है, उसमें एक है कंगना रनौत भी हैं। ठीक है, प्रियंका चोपड़ा नहीं है, शिल्पा शेट्टी नहीं है, माधुरी दीक्षित नहीं है, कंगना रनौत इसका जो है सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68 कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के माध्यम से कितने आर्थिक राहत पैकेज की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है 20 लाख करोड़। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, और इसको अभी जो हमारे कंट्री में या मतलब पूरे वर्ल्ड में आप कह सकते हैं, पूरे वर्ल्ड में जो कोरोना महामारी आई हुई है, तो इसी कोरोना वायरस संकट से जो हमारे यहाँ इकोनॉमी डाउनफॉल हुआ है, मतलब आर्थिक समस्याओं को कम करने के लिए ही ये आर्थिक राहत पैकेज की घोषणा की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है कि निम्न से कौन सुमेलित नहीं है? तो न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 सुमेलित है, मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 सही है, बोनस अधिनियम का भुगतान 1971 गलत है। ठीक है, बोनस भुगतान अधिनियम जो था वो 1965 में पारित किया गया था और ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926 सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद ट्रेड यूनियन बनाने की स्वतंत्रता देता है? देखिए तो ये हो जाएगा अनुच्छेद उन्नीस एक अस्सी। अनुच्छेद 19 में छह तरह की स्वतंत्रता मिलती है, जैसे कि बोलने का अधिकार, संघ बनाने का अधिकार, फिर आप किसी भी जगह व्यापार कर सकते हैं, किसी भी भारत के किसी भी जगह रह सकते हैं। तो ये छह तरह की स्वतंत्रता जो है वो अनुच्छेद उन्नीस के तहत मिलता है। अगर हम बात यहीं पे अनुच्छेद तेईस की कर लेते हैं तो अनुच्छेद तेईस में क्या कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति की खरीद बिक्री, बेगारी या जबरदस्ती उससे कोई काम कराना क्या है, एक दंडनीय अपराध है। अनुच्छेद चौबीस की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद चौबीस में बाल श्रम को प्रतिबंधित किया गया है। और अनुच्छेद चौदह की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समता का प्रावधान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कि किस भारतीय राज्य में फेनी शराब का उत्पादन किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गोवा में। ठीक है, साथ ही साथ याद रखिएगा कि दक्षिण कुछ दक्षिण भारतीय राज्यों में भी इसका उत्पादन किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है कि भारत में राष्ट्रीय आय का प्रकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये सीएसओ के द्वारा किया जाता है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जिसको हम लोग बोलते हैं केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का मुख्यालय कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। ठीक है, एक क्वेश्चन और इससे पूछा जाता है कि सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा किया गया था? तो सर्वप्रथम किसके द्वारा? दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि मुद्रास्फीति किस कारण से होती है? तो मुद्रा पूर्ति में वृद्धि से क्या होता है? मुद्रास्फीति होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, मुद्रास्फीति में होता क्या है? वस्तुओं की आपूर्ति जो होती है वो कम हो जाती है और मुद्रा की आपूर्ति ज्यादा हो जाती है। अब जब मुद्रास्फीति के दौरान जब मुद्रा के मूल्य में कमी आती है तो इसी के कारण क्या होता है? महंगाई जो होता है वो बढ़ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा खुले बाजार में प्रतिभूतियां बेचने पर निम्न में से क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा मुद्रा की आपूर्ति घट जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी की गई करेंसी नोटों की निम्नलिखित महात्मा गांधी श्रृंखला कौन सी है जिन पर पारिस्थितिकी निरूपित है? मतलब पीछे पारिस्थितिकी मतलब इकोसिस्टम बना हुआ है, तो वो हो जाएगा पांच रुपए की नोट पे। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बात पाँच सौ रुपये की नोट पे कर लेते हैं तो अभी पाँच सौ के नए नोट पे लाल किला बना हुआ है, सौ रुपये के नए नोट पे रानी का बाव बना हुआ है और पचास रुपये के नए नोट पर हम्पी बना हुआ है और दो हज़ार के नए नोट पर क्या बना हुआ है? मंगलयान बना हुआ है। ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है। देखिए सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि प्रत्यक्ष कर होता क्या है। तो जब कर का भार, ठीक है, या दबाव एक ही व्यक्ति पर पड़े तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्रत्यक्ष कर बोलते हैं। तो इसमें जो बिक्री कर है वो प्रत्यक्ष कर है। क्यों? क्योंकि इसका जो भुगतान होता है वो अंतिम रूप से उपभोगकर्ताओं के द्वारा किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 77। Question number 77 कह रहा है कि घरेलू बाजार में टमाटर का दाम बढ़ेगा यदि, ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्रेताओं का रुझान आयातित संसाधित किस्म की ओर हो जाएगा तो, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि काले धन के अनुमूलन के लिए सुझाव देने हेतु निम्नांकित में से कौन सा आयोग की नियुक्ति की गई थी? तो काले धन के लिए कौन सा आयोग बनाया गया था? शाह आयोग बनाया गया था। देखिए जो आयोग होता है तो जो उसका हेड होता है उसी के नाम पे उस आयोग का नाम रख दिया जाता है। तो इसके हेड थे सुप्रीम कोर्ट के एक पूर्व न्यायाधीश जिनका नाम था न्यायमूर्ति ए बी शाह, तो इसलिए इसको शाह आयोग बोला गया, ठीक है। याद रखिएगा कि काला धन पे रोक लगाने के लिए 8 नवंबर 2016 को हमारे कंट्री में विमुद्रीकरण यानी डिमोनेटाइजेशन भी किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि भारत में पीत क्रांति यानी पीली क्रांति का संबंध किससे है? तो तिलहन के उत्पादन के साथ है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। धान का उत्पादन की अगर हम बात करते हैं तो धान और गेहूं का किससे था? हरित क्रांति से था। और हरित क्रांति कब? उन्नीस सौ छियासठ से लेके उन्नीस सौ सड़सठ में। और भारत में हरित क्रांति के जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि डिमांड ड्राफ्ट को क्रॉस क्यों किया जाता है? तो डिमांड ड्राफ्ट को इसलिए क्रॉस किया जाता है कि जो आपका भुगतान हो, मतलब आपको जो पैसा मिले वो बैंक खाते के द्वारा ही किया जा सके, इसीलिए उसको क्या किया जाता है? क्रॉस किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भुगतान बैंक खाते के द्वारा ही किया जा सके। क्लियर है? चलिए, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ पहले आप लोग जाके ग्रुप से pdf डाउनलोड कर लीजिएगा। pdf डाउनलोड करने के बाद खुद से अटेम्प्ट कीजिएगा और उसके बाद फिर इस वीडियो को देख के उसका आंसर मैच कर लीजिएगा और एक्सप्लेनेशन पूरा देख लीजिएगा और फिर आप कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आप लोगों का कितना मार्क्स आ रहा है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी उनकी तैयारी में भी कुछ उन्हें सहायता हो सके। Thanks for watching.